हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है टेलीग्राम कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11, 10, 8, 7 के अंदर वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है टेलीग्राम और इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं टेलीग्राम का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस लिंक को कॉपी कर लीजिएगा, अपने ब्राउजर के यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको होम पेज पे ही दिख जाएगा अलग अलग प्लेटफॉर्म के लिए आपको डाउनलोड करने के लिए। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा पीसी लाइनक्स के लिए। तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके डायरेक्ट इस लिंक को कॉपी कर लीजिएगा, अपने ब्राउजर के यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, एंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा, यहाँ से आप 64 बिट का EXE download कर सकते हैं, यहाँ से आप 32 बिट का EXE download कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, आप जिस भी पीसी या लैपटॉप के अंदर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं उसके अंदर कितने बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है सबसे पहले वो आपको पता कर लेना है। यदि आपको पता करना नहीं आता है तो चलिए मैं सबसे पहले वो बता देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, डेस्कटॉप के ऊपर जाना है। यहाँ आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे this PC दिखेगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे चेक कर लेना है सिस्टम टाइप के आगे क्या लिखा हुआ है। यदि आपके केस में यहाँ पे 32 बिट लिखा होगा तो आपको 32 बिट का EXE download करके इंस्टॉल कर लेना है। यदि आपके केस में यहाँ पे 64 बिट लिखा होगा तो आपको 64 बिट का EXE download करके इंस्टॉल कर लेना है। वैसे आप 64 बिट के ऑपरेटिंग सिस्टम में 32 बिट या 64 बिट दोनों में से कोई सा भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा 64 बिट के ऑपरेटिंग सिस्टम में 64 बिट का ही एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना चाहिए। मेरे केस में यहाँ पे 64 बिट है, इसलिए मैं आपको 64 बिट का EXE download करके इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। सेम तरीके से आप 32 बिट का EXE download करके इंस्टॉल कर लीजिएगा। चलिए अभी हम इसको यहाँ से क्लोज करते हैं, फिर से वेबसाइट के ऊपर चलते हैं। यहाँ आने के बाद आपको क्या करना है, यदि आपके केस में 32 बिट है तो यहाँ से आपको क्लिक करके 32 बिट का EXE download कर लेना है। यदि आपके केस में 64 बिट है तो आपको क्या करना है, यहाँ से क्लिक करके 64 बिट का EXE download कर लेना है। मेरे केस में 64 बिट है, इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे 64 बिट का EXE download करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी EXE को सेव करना चाहते हो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं EXE download हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा कोई भी एप्लीकेशन आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर मोड में इंस्टॉल करना चाहिए। इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो आ जाएगा। अब आप यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। फिर से आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यदि आपको डेस्कटॉप पे शॉर्टकट आइकन चाहिए तो इसको आप टिक मार्क रहने दीजिएगा। यदि आपको डेस्कटॉप पे शॉर्टकट आइकन नहीं चाहिए तो इसको आप अनटिक भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस कुछ सेकंड वेट करना है। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप इसको टिक मार्क रहने भी दे सकते हैं या नहीं तो आप इसको हटा भी सकते हैं। उसके बाद आपको फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा और आपके केस में भी इस तरह से डेस्कटॉप पे शॉर्टकट आइकन आ जाएगा। अब यदि आप इस EXE को सेव करके रखना चाहते हैं तो कहीं और सेव करके रख सकते हैं, या नहीं तो आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं। अब हम चेक करेंगे जो इंस्टॉल किए प्रॉपर काम करता है या नहीं करता है। इसके लिए आपको क्या करना है, इसको ओपन करके चेक कर लेना है। ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप डेस्कटॉप पे शॉर्टकट आइकन है इसके ऊपर आप डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या नहीं तो आप सर्च बार में जाके सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा। चलिए मैं अपने केस में डेस्कटॉप पे जो शॉर्टकट आइकन है इसके ऊपर डबल क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो गया। आप देख रहे हैं विदाउट कोई एरर ये ओपन हो चुका है। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। यूज करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट मैसेज दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपने मोबाइल में टेलीग्राम को लॉगिन कर रखे हैं तो वहां से आप इसको स्कैन करके यहाँ से डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं। यदि आप मैनुअल मोबाइल नंबर डाल के लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप मोबाइल नंबर डाल के यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं। यदि आपको क्यूआर कोड से लॉगिन करना होगा तो यहाँ से क्लिक करके आप क्यूआर कोड से लॉगिन कर सकते हैं। जब भी न्यू अपडेट आएगा उसको अपडेट करना होगा तो यहाँ से क्लिक करके आप अपडेट कर सकते हैं बिना अनइंस्टॉल किए हुए। इसके अंदर यदि आप कोई सेटिंग करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं, जो भी आप लैंग्वेज रखना चाहते हैं यहाँ से आप अपने हिसाब से लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा।
यहाँ पे आप कनेक्शन टाइप रख सकते हैं, जो भी आप रखना चाहते हैं, वैसे बाय डिफॉल्ट ही रहने दीजिएगा। यदि आप अपडेट ऑन ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। बीटा वर्जन आप इंस्टॉल करना चाहते हैं इसको आप इनेबल कर सकते हैं। यहाँ पे भी कुछ सेटिंग है, यदि आप इसको टिक मार्क करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, यदि नहीं चाहिए तो नहीं कर सकते हैं। यहाँ से डिफॉल्ट इंटरफेस दिख जाएगा, आप यहाँ पे जैसा इंटरफेस रखना चाहते हैं आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करके उस इंटरफेस को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये बेसिक सेटिंग था जो मैं आपको बता दिया, अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर लीजिएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.